नमस्ते प्रियजनों, मैं ज्योतिष शास्त्री राजेश अवस्थी आपके अपने RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मेष राशि वालों के लिए आपके राशि स्वामी मंगल आपकी राशि से निकलकर अगली राशि वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल के इस राशि परिवर्तन से आपके जीवन में भी परिवर्तन जरूर आएगा, क्योंकि मंगल का गोचर आपके जीवन पर सर्वाधिक प्रभाव रखता है। 10 तारीख से मंगल का गोचर आपकी राशि से द्वितीय भाव में होगा और ये भाव मुख्यतः धन, परिवार और वाणी का है, अर्थात मानवीय जीवन की दृष्टि से समृद्धि दर्शक है। इसलिए इस भाव में मंगल आपके स्वास्थ्य और व्यक्तित्व की दृष्टि से शुभ फल प्रदान करेंगे। मतलब मंगल के इस गोचर काल में आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अगर स्वास्थ्य से संबंधित पहले से कोई शिकायत होगी तो वो भी दूर होगी और इसके साथ ही आपके गुण विशेषताओं के कारण आपके जीवन में आर्थिक दृष्टि से समृद्धि आएगी। और आपके लिए अच्छी बात यह है कि मंगल इस वृषभ राशि में 6 महीनों तक रहेंगे, इसलिए इस राशिफल का प्रभाव आप 6 महीनों तक अनुभव करेंगे। 10 अगस्त को राशि परिवर्तन के बाद मंगल वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। बीच में 15 अक्टूबर से 13 नवंबर तक इस एक महीने के कालखंड में मंगल मिथुन राशि में रहेंगे और 13 नवंबर को वक्र गति से पुनः 12 मार्च 2023 तक वृषभ राशि में रहेंगे। मंगल अग्नि तत्व के है और वृषभ राशि पृथ्वी तत्व की है और यह राशि स्थिर स्वभाव की भी है, इसलिए मंगल के गुण इस राशि में कैसे मिलेंगे, यही सब कुछ इस वीडियो में आप जानने वाले हैं। इस राशिफल को अपनी जन्म राशि के साथ लग्न राशि से भी देखेंगे तो आपको और अधिक सटीकता का अनुभव होगा। मैं आपको मंगल के दृष्टि प्रभाव के बारे में अवगत कराने वाला हूं, इसलिए वीडियो पूर्णता अवश्य देखें। वीडियो पूर्णता देखने पर चैनल सब्सक्राइब करना, लाइक करना, इस पर आप अपना मन बना सकते हैं। देखिए, हर ग्रह का फल देने का अपना तरीका होता है। मतलब इस भाव में अन्य कोई ग्रह होता तो वह उसके फल देने का तरीका अलग होता। वैसे मंगल का भी अपना खास तरीका है। थोड़ा मंगल के बारे में जानेंगे तो आप समझ सकते हैं मंगल इस भाव में कैसे फल देंगे। देखिए, मंगल मुख्यतः नेतृत्व, जोश और सामर्थ्य के कारक है। ज्योतिष में मंगल को सेनापति कहा जाता है। मतलब खुद आगे रहना और बाकियों को भी प्रेरित करना, यह सब अपनों की रक्षा के लिए, अपने हितों की रक्षा के लिए और अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए। मतलब मंगल मुख्यतः रक्षक की भूमिका में रहते हैं। आक्रामकता अधिक है। मंगल किसी के आगे झुकने वालों में से नहीं है। औरों को दबा कर रखना, अपना वर्चस्व बनाए रखना, अपने दमखम का प्रदर्शन करना वगैरह मंगल के गुण है। इसलिए इस भाव में मंगल के प्रभाव से आपके परिवार में आप अपनी ही चलाने वाले हैं। सभी को आपकी बात माननी ही पड़ेगी, इसलिए आप दबाव भी बना सकते हैं। आपकी बातों में गुस्सा, उग्रता और कठोरता अधिक देखी जा सकती है। अपनी बात मनवाने के लिए आप ऊंची आवाज में बात कर सकते हैं, सामने वाले को डरा धमका सकते हैं।
वृषभ राशि पृथ्वी तत्व की है। इस राशि में मंगल का जिद्दी रवैया बढ़ सकता है। मतलब आप अपनी बात मनवा कर ही रहेंगे। आप सही है या गलत, इससे आपको कोई लेना देना नहीं होगा, क्योंकि पहले से आपकी राशि में चल रहा राहु का गोचर आपको इस रवैये के लिए सपोर्ट भी करेगा, जिसके प्रभाव से वैसे भी आप किसी की सुनने से ज़्यादा अपनी सुनाने वाले हैं। किसी भी तरह के विवादों में आप बहुत आक्रामकता के साथ अपनी बात रखेंगे। देखिए, राशिफल में जो कुछ बता रहा हूं ऐसा यूं ही नहीं होता, इसे आसान शब्दों में भी समझिए। मंगल के इस गोचर प्रभाव से आपके समक्ष ऐसे प्रसंग उपस्थित होंगे कि आपको बड़ी आवाज में बोलना ही पड़ेगा, गुस्सा करना पड़ेगा। मतलब सामने वाला फिर वो कोई भी हो सकता है, आपके परिवार के सदस्य भी हो सकते हैं जो आपके इच्छा के विपरीत कोई व्यवहार कर सकते हैं या आपका विरोध भी कर सकते हैं या कुछ गलतियां कर सकते हैं जिसे लेकर आपको उन्हें डांटना पड़ेगा, गुस्सा करना पड़ेगा। संक्षेप में पारिवारिक कलह होने की संभावना है, लेकिन ऐसी बातों से निपटने में आप सक्षम रहेंगे। इससे आपको सीधे तौर पे कोई समस्या नहीं होगी, लेकिन आपके कठोर रवैये से लोग नाराज हो सकते हैं। आपके परिवार के सदस्य भी आपसे नाराज ही रहेंगे। इस भाव से मुख्यतः आपकी आर्थिक स्थिति, आपके निवेश वगैरह देखे जाते हैं। यह धन भाव है, इसलिए मंगल के इस गोचर काल में आप अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए आग्रही रहेंगे और आप अपने आर्थिक स्थिति में सुधार करके ही मानेंगे। ये आपके लिए अच्छी बात है। मंगल के इस गोचर प्रभाव से आपके धन संपत्ति में वृद्धि अवश्य होगी। आप पैसे जुटाओगे, अटके हुए पैसों की वसूली करोगे। पैसे कमाने के लिए अपने सामर्थ्य का, अपनी कुशलता का, अपनी गुण विशेषताओं का उपयोग करेंगे और आपको इसमें सफलता भी मिलेगी। मतलब इस गोचर काल में आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। आपके राशि स्वामी होने के साथ मंगल आपकी राशि से अष्टमेश भी है। अष्टमेश द्वितीय भाव में रहेंगे तो परिवार में कलह की संभावना ज्यादा रहेगी। ऐसे पारिवारिक कलह टालने के लिए आपको सौम्य शब्दों का उपयोग करना चाहिए, लेकिन ये सही है कि ऐसा करना आपके लिए आसान भी नहीं होगा। इसके साथ ही आपके ही किसी गलत निर्णय के कारण, आपकी किसी जिद के कारण आपको नुकसान भी हो सकता है। मतलब जो भी नुकसान होगा उसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। इस अष्टम भाव पर मंगल की दृष्टि अपने स्व राशि पर रहेगी। इस भाव पर मंगल की दृष्टि प्रभाव से इस गोचर काल में आपका लड़ाई झगड़ों से अक्सर पाला पड़ सकता है। आपकी कठोर बातों से कुछ लोग आपका विरोध भी कर सकते हैं, फिर भी इसका आप पर कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। मंगल के इस संपूर्ण गोचर काल में इस भाव पर बृहस्पति की दृष्टि रहने वाली है, इसलिए ऐसे किसी भी मुश्किल स्थितियों से निपटने में आप सक्षम रहेंगे और आपको कोई परेशानी भी नहीं होगी। मंगल के दृष्टि योग में अन्य दो भाव प्रभावित होने वाले हैं। इसमें मंगल की चतुर्थ दृष्टि आपकी राशि से पंचम भाव पर रहेगी। यह भाव संतान, ज्ञान और प्रेम का है।
मंगल द्वितीय भाव से इस भाव पर दृष्टि रखने वाले हैं, मतलब आप संतान को किसी गलती के कारण डांट फटकार लगा सकते हैं और संतान के लिए बड़ी धनराशि का निवेश भी कर सकते हैं। आपकी लव लाइफ में आपको रिश्ता बनाए रखने के लिए सौम्य व्यवहार रखना पड़ेगा, गिफ्ट भी देना पड़ेगा। इसके साथ ही इस गोचर काल में शेयर मार्केट या लॉटरी जैसे क्षेत्र में भाग्य आजमाने की आप सोच सकते हैं। थोड़ा बहुत लाभ हो सकता है, लेकिन बड़ी रिस्क लेने से बचना ही है। विद्यार्थी भी पढ़ाई के लिए कड़ी मेहनत करेंगे, किसी खास विषय पर ज़्यादा फोकस करेंगे। कंपटीशन में आगे रहने के लिए पढ़ाई अच्छी होगी। मंगल की अष्टम दृष्टि भाग्य स्थान पर रहने वाली है और भाग्येश बृहस्पति बारहवें भाव में स्वराशि में है। इस दृष्टियोग के प्रभाव से आप अपने भविष्य को सुरक्षित करने पर ज़्यादा जोर देंगे। अपने लक्ष्य पर आप फोकस ज़्यादा करेंगे। सबसे आगे रहने के लिए आप आग्रही रहेंगे, जो आपकी उच्च शिक्षा की दृष्टि से बहुत अच्छा है। पढ़ाई मन लगा कर करेंगे। आपके निवेश भी ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न्स की उम्मीद से होंगे। बड़ी धनराशि के निवेश के लिए आप ऐसे ही ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न्स देने वाले किसी अवसर की तलाश में रहेंगे। इसके साथ ही अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए बहुत प्रभावी तरीके से आप अपनी बात रख सकते हैं। आपके बात करने के तरीके से या आपकी आग्रही भूमिका के कारण कुछ वरिष्ठ गुरुजन आपसे नाराज हो सकते हैं। पब्लिक प्लेस पर, सार्वजनिक मंच पर अपनी बात रखते से सौम्य भाषा का उपयोग करना पड़ेगा। इस तरह से मंगल के इस वृषभ राशि गोचर में आपका अनुभव रहेगा। अब आपसे अनुमति चाहूंगा। सभी के स्वास्थ्य और सुख समृद्धि की शुभ कामनाओं के साथ विदा लेता हूं। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।